इस वीडियो में हम लोग कोश्चन और नमर 10 करने वाले हैं तो एक्जामपल नमर 10 में क्या बोला है बोला कि फाइंड वैल्यों ओफ ए एंड बी हमें और बीका निकालना है इफ अगर हमें दे दिया है इसेवन प्लस थी रूट फाइब थी प्लस रूट फाइब अगर हमें दिया है तो मुझे और बीका निकालना है कैसे निकालेंगे हमें सबसे पहला काम तो ही करना है जो से पहले कर रहे थे कि हम इसको रिशनाइस कर लेंगे तो चलो करते हैं यहां से मिलिक्रम यह हमारा सैवन पलस थी रूट फाइब बाए कि थी पलस रूट फाइब यह होगा हमारा थी मैनस रूट फाइब तो पर भी सेम नंबर से मुटिप्लाइब करेंगे तरी मैनस रूट फाइब यहां मैनस है तो मैंस का साल लेंगे अब इसको भी करेंगे हम लोग रिशनलाइज तो इसको कर रहे हैं रिशनलाइज तो क्या हो जागा माला कि 7-3 रूट फाइब बाइब कहा है माला कि 3-5 तो मैस जाल देता हूं अब इसको रिशनलाइज करेंगे तो यहां मैनस है तो अगला वला क्या लेंगे पलस मिलेंगे तो चोड़ हो गया मारा 3-5 और से ओपर भी मुटिप्लाइब कर देंगे 3-5 से ओपर भी कर दिया मुटिप्लाइब अब इसको इसको इसे करेंगे तो मैनस 7-5 हो जाएगा चली लिए दिया देखो जो हम इसे करेंगे मैनस 7-5 और से करेंगे तो 3-3 जा 9 तो पलस में आएगा पलस 9-5 चलिए अब इसको इसे मुटिप्लाइब दिया तो पलस ब्स-minus-2-3 यहां कुछ नहीं तो तो रूट 5 इंटो 5 5 5 3 15 तो उपर आगे हमारा 15 और निची अब इसको solve करेंगे तो निची तो आपका a plus b into a minus b के form में है यानिके a square minus b square का formula में होगा यानिके 3 का square minus root 5 का root 5 का square ठीक है चली मैंनस है तो मैंनस दाल दिया वही अब यहां कर रहा है सेम काम यहां भी करेंगे आपन तो चलो इसको कर रहें तो साथ यह होगी हमारा 21 चली फिर इसको भी से multiply करेंगे तो हो जागा plus फोलस जागा मरा के root 7 root 5 ठीक है चली देन उसके बाद अब इसको से multiply करेंगे तो मैनस और प्लस मैनस होगा तो यह होगा मैनस ठीक हो जागा हमारा देखो तो स्कुरा है चली अब आगी सो सॉल करते हैं तो 21 और 21 मिसे 15 मैनस कर दो तो जब 21 मिसे 15 मैनस करेंगे तो हो जागा हमारा 6 है तो 6 आगिया 6 आगिया 6 प्लस में आगा क्यों 21 बड़ा है चली प्लस में आगे अब यहां यहां पर 9 root 5 है यहां पर जो जागा है तो तो 9 मैं से 7 को मैनस कर दो तो हमारा प्लस में आगा क्यों 9 बड़ा है और इसका साइन प्लस में तो प्लस में तो तो root 5 यह आगिया हमारा ठीक है सूल करने के बार और अपन में देखो यह जागा 3 कर स्कॉर हो जागा 9 यह हो गी हमारा 9 मैनस यह हो गया 5 चलिए सेम काम यहां भी करेंगे मैंस से मैंस का साइन देगा 21 में से जो 15 मैंस हो जाएगा हमारा जो चलो यह दिया 6 दन अगें यहां पर जो हम लोग इसको मैनस करेंगे दिखो यहां पर आपका यह मैनस में आगा है ना मैनस के ना इन बड़ा है मार जो तो तू रूट फाइब हमारा यह मैनस में आ ठीक है दिखेंगे चलो फिर उसके बाद बाइम हमारा रही काम अगा 9 9-9 मैनस यह हो जाएगा हमारा 5 रूट 5 का स्कॉर 5 होता है तो हो गया 5 चलिए आगे यहां सॉल क रहा हुए आपको वज़ागा है हमारे पास में तो मैं यहां आपको सॉल्व करके देदा हूँ देखो ओ देखना देखना तो यहां हो जागा हमारा कितना कि 6 देखना is equal to 3 होगे वाँ 6 पलस 2 रूट 5 ना 2 रूट 5 अपाउन कि हो जागा हमारा 4 हो जागा यहां जागा यहा अब क्यों वहाई बाद करते हैं अब क्या दोनों का अल्सम लिए यह को जाएगा नियुक्ति तो भी अबियोंग प्लूस तो रूट वाइब ठीके अब यहां मानत है तो यह जागा 6 प्लस 2 root 5 मैंने सिक्स एंद देन प्लस मैंने स्पलस प्लस प्लस तू रूट 5 अप आन फोर हो जाएगा चलिए प्लस 6 और यह इस समझना है हम समझनी वाली बात ही है और यह जितना आए रूट 5 यह जहां है यह समझना बात को यहां और सम को इसको मैं अगर अच्छी से लिखूं तो ऐसे लिख सकते हो आप कि जीरो प्लस रूट फाइव इस एक्वाल टू ए प्लस रूट फाइव दी तो अब यह जो हमारा एह ना यह जो है यह जो है यह जो है यह जिरो के बरावर आजागा ठीक है क्योंकि यहां पर कुछ नहीं हो देखो जर्ण यहां कर दे रहा हो तो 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 एज़को टूट तो हमारा जीरो गें यहां से तो किलेर समझ में आरा है कि A is equal to होगे हमारा 0 and then B हमारा क्या है root 5B Na to root under five B five B is equal to हमारा आ रहा है root 5 यह हो गया root 5 और यह root 5 से यूट 5 कैंसल हो जागा ना कि B का जो वैल्यू है हमार दिया इस्टूनेंस बी इस इक्वल टू वन आएगा तो यह आगे हमारा बी का वैल्यू तो A और B निकालने के लिए कहा गया था तो A is equal to जीरो, B is equal to हमारा 1 आ गया है तो इसी तरह से स्टुरेशन से हमको इस कोशन को सॉल्व करना था जो की हो गया है तो इस अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कोशन के साथ, नेक्स्ट एक्जामपल के साथ अब तक कि लिए बाबाई, अल्ला हाफिज दौा में आदकना